हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे Reasoning में missing number से संबंधित प्रश्न। देखिए दोस्तों, ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर ऐसे प्रश्न को सॉल्व करना है तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन में क्या दिया, दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों, लुप्त संख्या हमारे यहीं पर है, ठीक है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन्हीं में से एक ऑप्शन हम सेलेक्ट करना है। तो देखिए दोस्तों, हम कैसे से सोल्व करेंगे, ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, फटाफट इसे सोल्व करते हैं। देखिए क्या दिया है, आठ, चार सौ, सात सौ बानवे, चार, दो सौ, तीन सौ छियानवे, नौ, चार सौ पचास क्वेश्चन मार्क। तो हम क्वेश्चन मार्क के स्थान पे इन चारों ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन हम सेलेक्ट करेंगे, यही हमें सोल्व करना है। तो क्या करेंगे, देखिए आठ और सात सौ बानवे, आठ और सात सौ बानवे में कुछ ऐसा करें कि हमारा चार सौ आ जाए। देखिए दोस्तों, सात सौ बानवे दिया हुआ है, अगर हम इसमें आठ जोड़ देंगे, आठ जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, आठ सौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, आठ सौ। और आठ सौ में हम दो से भाग दे देंगे, दो से भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा, चार सौ। कितना हो जाएगा, चार सौ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर चार सौ आ गया। देखिए दोस्तों, हमने क्या किया, सात सौ बानवे में आठ को जोड़ दिया और फिर इन सब में दो से भाग दे दिया, यानी कि आठ सौ में दो से भाग दिया तो हमारा कितना प्राप्त हुआ, चार सौ प्राप्त हुआ। ठीक है, चार सौ प्राप्त हो गया। उसी प्रकार अब क्या करेंगे, इस चार को तीन सौ छियानवे में जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन सौ छियानवे में हम चार जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा। और चार सौ में हम दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, दो सौ। देखिए दोस्तों, हमारे बीच वाली संख्या प्राप्त हो गई। क्या किया हमने, पहली वाली संख्या को तीसरी वाली संख्या में जोड़ दिया और उसमें दो से भाग दे दिया तो हमारा दो सौ संख्या प्राप्त हो गया। ठीक है, अब उसी प्रकार इसे सॉल्व करेंगे। देखिए क्या करेंगे, नौ दिया है और चार सौ पचास दिया और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क दिया है। अब इसे कैसे सॉल्व करें, देखिए दोस्तों, चार सौ पचास यानी कितने का आधा होता है, नौ सौ का, नौ सौ का आधा चार सौ पचास होता है। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, हम किस ऑप्शन में इसे ऑप्शन से सॉल्व करेंगे। देखिए दोस्तों, किस ऑप्शन में हम नौ जोड़ दें कि हमारा नौ सौ हो जाए। देखिए ऑप्शन नंबर वन में जोड़ेंगे तो नहीं हो जाएगा, क्यों, क्योंकि इसमें आठ सौ अस्सी होगा। ठीक है, और ऑप्शन नंबर बी में जोड़ेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, नौ सौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, नौ सौ। तो हम कितना नौ सौ हो जाएगा, तो हम इसमें दो से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, चार सौ पैंतालीस। आने की ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या भरा जाएगा, आठ सौ इक्यानवे। कितना भरा जाएगा, आठ सौ इक्यानवे। तो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये प्रश्न बहुत ही आसान से आपको समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दूसरा, देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दूसरे में क्या है, निम्नलिखित स्तंभ को पूरा कीजिए। देखिए दोस्तों, स्तंभ आने की क्वेश्चन मार्क हमारे यहीं पर दिया हुआ है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन्हीं में से एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है। और ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे प्रश्न आपके एग्जाम में कई बार पूछे जा चुके हैं। तो चलिए दोस्तों, इसे हम सोल्व करते हैं। देखिए दोस्तों, इसे कैसे सोल्व करेंगे, देखिए इस तरह से हम सोल्व करेंगे, इस तरह से सोल्व करेंगे।
तो कैसे हम यहाँ पर सात तेरह नौ लाएंगे कि हमारा आंसर यहाँ पर क्वेश्चन मार्क के स्थान पे कोई एक ऑप्शन हमारा सेलेक्ट हो जाए। तो कैसे सोल्व करेंगे, देखिए क्या दिया है, पाँच और दो यानी कि बावन, ठीक है, बावन दिया हुआ है तो हम पाँच में दो से गुना कर लेते हैं। पाँच में दो से गुना करेंगे कितना प्राप्त हो जाएगा, दस। देखिए दोस्तों यहाँ पर आ गया दस, ठीक है, दस आ गया। अब क्या करेंगे, पाँच और दो के बीच में हम प्लस कर लेते हैं तो कितना आ जाएगा, सात। देखिए दोस्तों यहाँ पर भी आ गया सात। हमने क्या किया, पाँच में दो से गुना किया तो दस प्राप्त हुआ, ठीक है, और पाँच और प्लस दो कर दिया तो सात प्राप्त हो गया, यानी कि पहला कंसेप्ट क्लियर हो गया। अब दूसरे कंसेप्ट को क्लियर करते हैं। ये इसमें क्या किया है कि छः और सात, छः और सात में हम गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, बयालीस। कितना आ जाएगा, बयालीस। देखिए यहाँ दोस्तों यहाँ पर आ गया बयालीस, ठीक है। क्या किया, छः और सात में यानी कि इनके बीच में गुने का चिन्ह कर दिया है तो कितना आ गया, बयालीस आ गया है, इनके बीच में गुना कर दिया है। अब क्या करेंगे, छः में हम सात जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, तेरह। देखिए दोस्तों यहाँ पर आ गया तेरह, कितना आ गया हमारा, तेरह आ गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसे हम सॉल्व करते हैं। छत्तीस, छत्तीस दिया हुआ है, छत्तीस आने तीन गुने छः करेंगे तो कितना आ जाएगा, अट्ठारह। कितना आएगा, अट्ठारह। क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या भरा जाएगा, अट्ठारह भरा जाएगा। किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर अट्ठारह भरा जाएगा। अब देखिए क्या करेंगे, तीन में हम छः, तीन में हम छः जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा। आने की एक कंसेप्ट क्लियर हो गया, ठीक है, ये सब में फॉलो करते चले गए हैं, ठीक है, एक ही कंसेप्ट हमने सब में फॉलो करते चले गए हैं तो हमारा संख्या अट्ठारह आ गया क्वेश्चन मार्क के स्थान पे। तो हमारा क्वेश्चन मार्क, तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पे अट्ठारह आ गया और ऑप्शन नंबर सी में दिया है तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि ये प्रश्न आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीसरे के दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों लुप्त संख्या यानी कि missing number हमारा यहीं पर है, चार ऑप्शन दिए हुए इन्हीं में से एक ऑप्शन हमें सिलेक्ट करना है। ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों हम इसे सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या दिया है, सात चौदह अट्ठाईस छप्पन चार आठ सोलह बत्तीस नौ क्वेश्चन मार्क छत्तीस बहत्तर और क्वेश्चन मार्क को हमें सॉल्व करना है। तो कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए दोस्तों हमने आपको बताया जब भी बड़ी संख्याएं नीचे दी होंगी तो हम इस तरह से सॉल्व करेंगे। किस तरह से, इस तरह से, ऊपर से नीचे, ऊपर से नीचे। तो चलिए दोस्तों हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। देखिए दोस्तों सात में क्या किया कि चौदह आ गया, चौदह में क्या किया अट्ठाईस आ गया, अट्ठाईस में क्या किया छप्पन क्या आ गया है। तो देखिए हम क्या करेंगे, सात में हम दो से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, चौदह। देखिए दोस्तों यहाँ पर आ गया चौदह। अब चौदह में हम दो से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, अट्ठाईस। देखिए दोस्तों यहाँ पर आ गया अट्ठाईस। अब अट्ठाईस में हम दो से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, छप्पन। देखिए यहाँ पर आ गया छप्पन।
कुछ करना नहीं है। इसमें क्या किया हमने, इसमें सात में दो से गुना किए तो चौदह प्राप्त हुआ, चौदह में तो दो से गुना किया तो अट्ठाईस प्राप्त हुआ, और अट्ठाईस में हमने दो से गुना किया तो छप्पन प्राप्त हो गया। अब क्या करेंगे, इसे भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। चार में दो से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर आठ दिया है, ठीक है। अब आठ में हम दो से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, सोलह। देखिए दोस्तों हो जाएगा सोलह, यहाँ पर भी दिया हुआ है। अब क्या करेंगे, सोलह में दो से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, सोलह दूना के बत्तीस। देखिए यहाँ पर आ गया बत्तीस, ठीक है, यहाँ पर आ गया बत्तीस। यानी कि दो कंसेप्ट क्लियर हो गए। अब तीसरे कंसेप्ट को क्लियर करना है। इसमें क्या करेंगे, देखिए नौ में दो से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, नौ दूना के अट्ठारह। देखिए यहाँ पर आ जाएगा अट्ठारह। क्या हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क के स्थान पे अट्ठारह भरा जाएगा। अब अट्ठारह में हम दो से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, अट्ठारह दूना के छत्तीस। देखिए यहाँ पर आ गया छत्तीस। अब क्या करेंगे, छत्तीस में दो से गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, बहत्तर। देखिए यहाँ पर आ गया हमें बहत्तर, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन मार्क के स्थान पे अट्ठारह आ गया और किस ऑप्शन दिया, ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये प्रश्न आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों चलते अपने अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर चार, देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार में क्या दे दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों लुप्त संख्या हमारे यहीं पर दी हुई है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन्हीं में से एक ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है। ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे प्रश्न आपके एग्जाम में कई बार पूछे जा चुके हैं और पूछे भी जा सकते हैं। देखिए दोस्तों अगर ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में आए तो आप कैसे सॉल्व करेंगे, मात्र कुछ ही सेकेंड में। देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, जब भी ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में आए तो देखिए दोस्तों बड़ी संख्याएँ कहाँ दी हैं, नीचे दी हुई हैं, नीचे दी हुई हैं, तो हम कैसे इसे सॉल्व करेंगे, ऊपर से नीचे, ऊपर से नीचे, इस तरह से। तो देखिए दोस्तों हम क्या करेंगे, पाँच में चार जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा नौ, नौ में दो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा ग्यारह, कितना दिया हुआ है दस, ठीक है। यानी कि एक कंसेप्ट गलत है। इसमें देखिए सात छः कितना होगा तेरह, तेरह में तीन जोड़ेंगे तो सोलह हो जाएगा, यहाँ पर क्या दिया है चौदह, ठीक है। तो ये इस तरह से नहीं सोल्व होगा। कैसे सोल्व होगा, देखिए पाँच और चार, पाँच में हम चार से गुना कर लेंगे तो कितना हो जाएगा बीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा बीस, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, बीस में दो से भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा दस आ जाएगा। देखिए दोस्तों हमारा क्या आ गया दस आ गया। हमने क्या किया, पाँच में चार से गुना किया तो बीस हुआ और बीस में हमने दो से भाग दे दिया तो दस हो गया, ठीक है। अब उसी प्रकार हम इसे सॉल्व करते हैं। देखिए दोस्तों क्या दिया है, सात और छः, सात में छः से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा बयालीस, कितना आ जाएगा बयालीस आ जाएगा। और बयालीस में हम तीन से भाग दे देंगे, तीन से भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा चौदह आ जाएगा, कितना आ जाएगा चौदह। देखिए दोस्तों यहाँ पर आ गया चौदह, ठीक है, यहाँ पर आ गया चौदह। अब हम इसे सॉल्व करते हैं। देखिए क्या करेंगे, आठ और छः, आठ में हम छः से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा अड़तालीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा अड़तालीस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों अड़तालीस आ जाएगा ना, अब हम अड़तालीस में किससे भाग देंगे हमारा बारह हो जाएगा। देखिए अड़तालीस में हम चार से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। कितना आ जाएगा, बारह, क्योंकि बारह चौक को अड़तालीस होता है। कितना होता है, बारह चौक को अड़तालीस, यानी कि क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या भरा जाएगा, चार भरा जाएगा। तो किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों हमने क्या किया, पाँच में चार से गुना किया तो बीस आया, बीस में दो से भाग दिया तो हमारा दस प्राप्त हो गया, ठीक है। उसी प्रकार हमने क्या किया, सात में छः से गुना किया तो बयालीस आ गया, बयालीस में हमने तीन से भाग दिया तो चौदह आ गया, ठीक है। अब क्या किया कि आठ में छः से गुना किया तो अड़तालीस आ गया, अड़तालीस में हमने चार से भाग दिया तो बारह आ गया, ठीक है। यानी कि बारह से हम अड़तालीस में भाग देंगे तो कितना बार, चार बार जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या भरा जाएगा, चार भरा जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये भी प्रश्न आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर पाँचवा देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पाँचवें में क्या दिया है, दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों लुप्त संख्या हमारा यहाँ पर दी हुई है, इसी को हमें सॉल्व करना है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन्हीं में से एक ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों हम इसे फटाफट सॉल्व करते हैं। देखिए दोस्तों जब भी ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में आए जो बीच में कोष्टक में दिया हो तो हम क्या करेंगे, बारह और एक सौ चौवालीस, बारह और एक सौ चौवालीस के बीच में कुछ ऐसा करेंगे कि एक सौ बत्तीस आ जाए, और नौ और इक्यासी के बीच में कुछ ऐसा करेंगे क्वेश्चन मार्क के स्थान पर कोई एक संख्या प्राप्त हो जाए, और सात और उनचास में कुछ ऐसा करेंगे कि हमारा बयालीस संख्या प्राप्त हो जाए। तो हम क्या करेंगे, देखिए बारह और एक सौ चौवालीस, देखिए दोस्तों हम करेंगे बारह को एक सौ चौवालीस में से, ठीक है, बारह को एक सौ चौवालीस में से माइनस कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ बत्तीस। कितना आ जाएगा, एक सौ बत्तीस। देखिए दोस्तों एक सौ चौवालीस में से अगर हम बारह माइनस करेंगे तो एक सौ बत्तीस आ जाएगा। देखिए दोस्तों हमारा बीच में आ गया एक सौ बत्तीस। हमने क्या किया कि एक सौ चौवालीस में से बारह को माइनस कर दिया तो हमारा एक सौ बत्तीस आ गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखिए इस नौ को इक्यासी में से माइनस कर देंगे तो कितना प्राप्त हो जाएगा, देखिए दोस्तों वो आ जाएगा हमारा बहत्तर। कितना आएगा, बहत्तर। तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या भरा जाएगा, बहत्तर। हमने क्या किया, इक्यासी में से नौ को माइनस किया तो कितना आ गया, बहत्तर। ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों उसी प्रकार इसे भी सॉल्व कर लेते हैं। देखिए सात को हम उनचास में से माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, बयालीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा, बयालीस आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों हमने इसे बहुत ही आसानी से सॉल्व कर लिया। तो अगर ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे तो आप लोग बहुत ही आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही।